Hi friends मैं हूँ Ms. Unknown Explorer and welcome to my video मैं unbox करने जा रही हूँ मेरा नया action camera जो मैंने purchase किया है Amazon से as you can see it मैं इसको आपके सामने unbox करने के लिए जा रही हूँ आप प्लीज मेरे वीडियो में बने रहीए का वेल इसके अंदर मुझे मिला है Xandis का memory card जो कि 128 GB का है साथ ही मुझे इसके साथ मिला है एक action camera है जो कि dual screen है dual camera है प्लस यह fit star company का है इसके अंदर भी और कई accessories है इसके features भी अच्छे हैं जैस इसका battery है और 1950 mAh यह waterproof है अप टो 99 fit waterproof है इसके इसके भी और variety features है और यह है मेरा tripod stand यह भी यह complete set मुझे मिला है 8999 में चलो इसके अंदर मैं अन्बॉक्स करके देखती है और इसके अंदर क्या क्या है लेट उस अन्बॉक्स इट यह क्या है you can see this is my new action camera यह ऐसे पैक होकर आया है लेट्स सी इसके अधर आसेसरी क्या क्या है अधर आसेसरी से डिफ्रेंट आसेसरी दिये गये हैं इसका अलग अलग यूजस है इसके फीचर्ष के बारे में अब कुछ बोलना जांगी यह वाला है यूजस वी बॉट्ट जो चार्जिंग के लिए इसको यूजस कर सकते हैं यह है रिस्ट वाट इसको यह एक्चुली इस इस रिमॉट आप इसको इसको आप रिस्ट वाट पहन हात में पहन कर इस कैमरे को कर सकते हैं कि जाईस यह वाला इस क्यामरे का का वह है मैं आपको दिखाती इसको कैसे ऑई करते हैं यूजस करते हैं इस यहां इसको आप इस तरह कीजिए इस तरह पीछे से इसको निकालेगा इसको हाथ में लीजिएगा इसमें फिक्स कीजिएगा ओके और इसके वहां से फिक्स कीजिएगा है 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 और गाइस यह है मेरा एक्षिन कैमरा में इसको मोबैल के साथ कनेक्ट करूगी इससे पहले मैं यह एम बटन दबाओंगी जो कि ओन बटन है इससे मेरा कैमरा ओन होगा यू कैमरा स्विच हो जाएगा सेलफी मोड में आ जाता है और दूबारा इस बटन को प्रेस करने से कैमरा नॉर्मल मोड में आ जाता है येस मुझे इसको मोबैल साथ करना है तो मैं मैं इसको वाइफाई से कनेक्ट करूंगी यह आप बेटन को मैं डबा के रखोंगी इउकें सीछ वाइफाई के कनेक्शन बेटिंग दिखा रहा है नाँ सिह मैं अपने मोबैल से और आपक कर की हूँ जो है iSmart DB आप इस ऐसाफ को डाउनलोड करने के बाद आप मोबाइल को वाइफ कर सकते हैं आप वो आप को गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं, मेरा मोबाइल कैमरा के साथ कनेक्ट हो चुका है, देन मैं अभी उस आप को उपेन करूंगी, यह कुछ ऐसा दिखाएगा, और यह मोबाइल में शो भी कर रहा है, कि यह कैमरा के साथ कनेक्ट हो चुका है, कैमरा में भी आपको दिखाएगा, दाट यह कैमरा, दाट यह कानेक्ट्शन इस कनेक्टेट विद यह फोन, अभी मैं मोबाइल में यह यह से क्लिक करूंगी, तो यह इस तरह स्क्रीन उपेन होगा, यह मेरा घर का फुटेज दिखा रहा है, पर एक्चुली यह कैमरा में आप शूट करेंगे, तो यह इमेज मोबाइल में दिखाई देगा, इससे साफ जाहिर होता है, कि आपका फोन रिमोट का काम भी कर सकता है, अपना फोन के जर्या कैमरा को गौंट्रोल कर सकते हैं, आप फोन में आप कैमरा का सारे वीडियो, फोतोस आप स्टोर करके रख सकते हैं, इसको शैर कर सकते हैं, आपके फ्रेंड एराउन, इसका यही बेसिक फीचर है, अभी मैं बताऊंगी कैसे डिसकनेक्ट करेंगे ये अब बटन को दबा के थोड़े दिर रखे ये ये वाइफाई आटोमेटिक डिसकनेक्ट हो जाएगा फोन से यू कन सी इट फ्रेंड्स वीडियो एंड करने से पहले मैं आपको बता दना चाहती हूँ कि ये जो ऐसेसरी दिया है इसको कैसे कैसे कनेक्ट करते हैं ये कवर दिया है आप इस कवर को ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं अपाइब है एसे कनेक्ट करके इसको स्क्रू में और भी इस क्रू को डाल सकते हैं लिक देश देखे मैंने इस कैमेरे को मैंने ये ट्राइपोड स्टैंड के साथ मैंने कनेक्ट किया है ये ट्राइपोड स्टैंड भी बहुत इनोवेटेट तरीके से बना गया है डिजाइन किया गया है इसको ये इतना लंबा हो सकता है इसको इसको ट्राइप इसकी स्टैंड है आप इसको नीचे से इस तरह निकाल सकते हैं ये इस तरह हैं सिंद्र कर सकते हैं स्टेंड कर सकते हैं इसको बेंड कर सकते हैं और इसको अब मेरे सारे अपकमिंग वीडियो में इसी कैमरा से शुट करूंगी और मैंने तो एक अपलोड भी किया है you can see it okay if you like my channel please like share and subscribe